पूर्व मंत्री और कॉंग्रिस नेता योगेंदर साव और उनकी पतनी को जारखंड हाइकोट से बेल मिल गई है जारखंड हाई कोट के नियाधिश रंगन मुखोपाध्याय और नियाधिश अम्बुजनात की अदालत में योगिंदर साओ के द्वारा नीचली अदालत से दी गई सजा के खिलाफ दायर अपील याचिका पर सुनवाई हुई है पूर में हुई सुनवाई के दौरान कोट ने योगिंदर साओ के द्वारा दाखिल क्रिमिनल अपील की सुनवाई के दौरान LCR मांगा था उसी के आदेश के आलोक में लोवर कोट की रिपोर्ट दाखिल की गई योगिंद्र साओ की ओर से जहारखन हाई कोट के अधिवक्ता विशालतिवारी और अधिवक्ता शुभाशीस रसिक सोरे ने पक्ष रखा अधिवक्ता ने जानकारी देते हो बताए कि योगिंद्र साओ करीब चार वर्स से जादा समय से जेल में बन थे लेकिन अब हाई कोट से बेल मिलने के बाद उनके जेल से बाहर आने का रस्ता साफ हो गया है आने के बाद सभी पक्षों को सुनने के उपरांत योगंदर साव को जमानत की सुविधा प्रदान की है यह हजारी बाग में एंटी पीसी के खनन छेत्र में उग्र प्रदर्शन एवं उससे उपजे हिंसा मामले में आरूपी बनाए गये थे और चार साल से बतौर कैद में थ आज उन्हें जमानत की सुविधा दी गई है गौर तलब होग की बढ़का गाउं के चिरुडी में एंटी पीसी द्वारा अधिग्रह छेत्र में खनन के खिलाफ विरोध प्रदर्शन के दौरान हिंसा मामले में निचली अदालत ने पूर्व मंत्री योगिंदर साओं को 10 साल की सजा सुनाई थी जिसके बाद पूर्व मंत्री ने निचली अदालत से मिली सजा को निरस्त करने को लेका जहारकन हाई कोट में गुहार लगाई थी इसी केस की सुनवाई करते वे कोट ने उन्हें बेल की सुविधा दी है बीर रुपोर्ट निउस वेंग सुनाई थी जब कार लगाई पूर्ट नियते हैं